दोस्तों नमस्कार, मैं हूं vinita yadav. देश में नेता रंग बदलते हैं, ये तो हम सब ने सुना है, लेकिन इतनी तेजी से रंग बदलते हैं कि पकड़े जाएं, इस बात का तो ख्याल नेताजी को करना चाहिए। और मैं किसी आम नेता की बात नहीं कर रही हूं, मैं यहाँ बात कर रही हूं उस नेता की जो कि इस वक्त देश के उपराष्ट्रपति के पद पर है। जी हाँ, जो कि राज्यसभा की चेयर को प्रेजेंट करते हैं। मैं बात कर रही हूं Jagdeep Dhankhar की। दरअसल वो जो कह रहे हैं वो उसे मानते हैं कि नहीं, इस बात पर एक बड़ा सवाल या निशान है। वो RSS की पिछले दिनों से तारीफ करते दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने RSS का एकलव्य तक खुद को बता दिया, ये भी देखा हमने। लेकिन क्या वाकई में जो वो कह रहे हैं वो सिर्फ लीपा पोती, चमचागिरी, मक्खनबाजी करने के लिए कह रहे हैं, या फिर वो सचमुच जो कह रहे हैं वो समझते हैं? पहले मैं आपको वीडियो दिखाती हूं जो हाल ही में उन्होंने खुद को एकलव्य बता दिया। उस वीडियो को देखिए और समझिए कि Jagdeep Dhankhar किस तरह से नेतागिरी के अंदाज के सारी रिवायत पूरी कर रहे हैं। जब भी संसद में जो भी चीजें हो रही हैं उसको कैसे वो हर वो बात पूरी।
माननीय नड्डा जी, मैं बताना चाहता हूं कि आज से करीब 25 साल पहले सदस्य न होने के बाद मैं RSS का एकलव्य बन गया। और क्यों बना? तपस्वी लोग हैं, राष्ट्रभक्त हैं, समर्पण की भावना उत्कृष्ट है, दूसरे विचार को ग्रहण करते हैं। और मैं तो आश्चर्यचकित हूं कि खुद के अलावा देश की सोचते हैं, समाज की सोचते हैं। एकलव्य बनने में मुझे समय लगा। वाल्मीकि जी का भी परिवर्तन हुआ था, और जब से मेरा परिवर्तन हुआ नड्डा जी, जब से मेरा परिवर्तन हुआ, मेरे मन में एक टीस सदा रही कि मैंने प्रथम वर्ष क्यों नहीं किया, द्वितीय वर्ष क्यों नहीं किया, तृतीय वर्ष क्यों नहीं किया। मैं कहता रहा। Please continue.
25 साल पहले का जिक्र उन्होंने यहाँ पर किया है, यानी 25 साल पहले 1995 की अगर बात करें तो तब उनका हृदय परिवर्तन हुआ और वो RSS के मुरीद होते चले गए।
मुरीद होते होते आज इस कुर्सी तक पहुंच गए। लेकिन 1994 में जब वो विधायक थे तो उन्होंने विधानसभा में कुछ ऐसा कहा था, उसकी कुछ मीडिया रिपोर्ट्स हैं, वो भी साथ साथ हम आपको दिखाते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे Jagdeep Dhankhar यहाँ पर जो कि बोल रहे हैं, जो कुछ भी बोल रहे हैं, उस सब के पीछे उनकी एक बड़ी वजह है। सफाई देते हुए ये वजह है। Anti RSS leader to Hindutva mentor to Rajya Sabha referee, Jagdeep Dhankhar's road to Raisina. ये एक रिपोर्ट है, ये न्यूज लॉन्ड्री की रिपोर्ट है। The evolution of a self made lawyer. 30 साल पुराने भाषण पर घिरे उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar, RSS पर की थी ये टिप्पणी, congress नेता ने सवाल पूछा। कुल मिलाकर के यहाँ पर ये जो आप कागज देख रहे हैं, ये उसी का सबूत है जिसमें ये बताया गया था कि कैसे Jagdeep Dhankhar ने जो सवाल किया था और जो जवाब था, ये उसी की कॉपी है जो कि मीडिया में इस वक्त ठीक ठाक तरीके से लोगों के पास है। और Jagdeep Dhankhar जो कि खुद को अब RSS का एकलव्य कह रहे हैं, एक वक्त में उन्होंने ये कहा था कि भाई ये कैसी संस्था है, ये क्या है जो कि इसे तो कॉन्स्टिट्यूशन ने, हमारा क्या भारत का संविधान इस संस्था को, ये RSS को क्या ये हक देता है कि ये कोई बड़े फैसले ले सके, ये देश के लिए कुछ काम कर सके, क्योंकि इसमें तो कोई चुनाव तक नहीं होता है। उन्होंने विधानसभा में ये सवाल उठाया था और उन्होंने ये कहा था। एक और वीडियो है, वो एक दिन पहले का है, आइए आपको वीडियो दिखाते हैं और साथ साथ बताते हैं कि जब वो सवाल उठा रहे थे, 25 साल पहले की बात कर रही हूँ, बल्कि 26 साल ही कहा जाएगा, 1994 की बात है जब विधानसभा में जो उन्होंने सवाल उठाया था कि RSS के अस्तित्व को ही नहीं मान रहे थे, लेकिन आज वो इतना मान रहे हैं कि हर तीसरे दिन RSS की तारीफ के कसीदे पढ़ रहे हैं वो सदन में। देश का उपराष्ट्रपति किसी संस्था के लिए इस तरह उसकी तारीफ के कसीदे पढ़े, इसके बारे में आप कमेंट कीजिएगा इस वीडियो को देखते हुए, क्या ये सही है? ये वीडियो भी देखिए जब आप उन्होंने RSS की एक बार फिर तारीफ की है, आप और हम सदन में ये सब देख।
Is an organ. I hereby rule that RSS is an organization that has full constitutional rights to participate in the development journey of this nation. This organization bears unimpeachable credentials, comprises of people who are deeply committed to serving the nation selflessly. It is soothing to note, it is wholesome to note that RSS as an organization has been contributing for national welfare, our culture, And everyone should, as a matter of fact, take pride in any organization which is acting in this manner. Leader of the opposition says that I can intervene when there is transgression of rules.
मुझे इसमें
If a member is speaking within the rules, I should not intervene. I agree with that. But here the member was not transgressing rules. He was trampling the Constitution of India. For this reason, an organization, I have said, is fully entitled. RSS is an organization which is a global think tank of the highest order, which is doing national service. Every organization has a right to it. Under our fundamental rights, under Part 3 of the Constitution, organizations have rights. This organization, RSS, has all the rights to contribute for national growth, for national development.
RSS की तारीफ कर रहे हैं, बता रहे हैं कि RSS ने कैसे इस देश की यात्रा में अपना कितना बड़ा योगदान दिया है। ये उस RSS की, उस संस्था की इस वक्त संसद में तारीफ कर रहे हैं जिसको कभी 3 बार इस देश में बैन किया गया था और बैन करने की वजह भी ये थी कि वो एक कम्युनल संस्था है, लोगों को भड़काती है, इस वजह से। हालांकि आज की तारीख में 58 साल बाद ये बैन हट चुका है, लेकिन वो सवाल तो नहीं खत्म होते हैं जिसकी वजह से वो बैन लगा था। बड़ा सवाल ये है कि RSS के कामकाज को लेकर अब pm modi भी तारीफ करने के लिए बहाना ढूंढ रहे हैं, क्योंकि RSS ऐसी संस्था है, देश के लिए क्या करती है क्या नहीं करती है, इस पर घंटों बहस हो सकती है। बड़ा सवाल ये है कि RSS आज की तारीख में जनता तक जो अपनी रीच पहुंचाने की कोशिश करती है, लोगों तक जाकर वोटर का माइंडसेट पढ़ के उसे बदलने की कोशिश करती है, उसको लेकर इस वक्त प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी उस पर डिपेंडेंट है। और इस बार जिस तरह से उनके नंबर कमाए, RSS ने इस पर खुलेआम धमकी भी दे डाली है। तो कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि RSS की किसी भी बात को कम से कम उस तरह से तो नहीं लेना चाहिए जो कि ये कहती है कि वो राजनीतिक चीजों में दखल नहीं देती है और उसका एजेंडा कुछ और है, क्योंकि RSS इस वक्त सीधे सीधे सत्ता के करीब रहना चाहती है। देश की शिक्षा व्यवस्था में उसने अपनी जड़ें पूरी तरह से जमा ली हैं और इस बात को लेकर कई बार सवाल उठते रहे हैं। बड़ा सवाल ये है कि आज की तारीख में शिक्षा व्यवस्था की चरमराती स्थिति जो है, उसके पीछे भी पिछले कुछ सालों में RSS का उसके अंदर घुसना है।
अब कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि RSS की जो भी स्थिति है, जो भी सोच है, वो आज पूरी तरह से पॉलिटिकल हो चुकी है। पॉलिटिकल एजेंडे पर चलती है, पॉलिटिकल मोटिव पाना चाहती है। अगर ऐसा नहीं होता तो RSS अब खुल करके नेताओं के साथ बहसबाजी करते हुए दिखाई नहीं देती, चाहे वो खुद उनके अपने लोग ही क्यों ना हो, जैसे कि नरेंद्र मोदी। बड़ा सवाल यहाँ पर यह उठता है कि Jagdeep Dhankhar जो देश के कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पर बैठे हैं, उनकी अपनी पर्सनल कुछ भी राय हो सकती है। वो RSS को लेकर तारीफ में किताब भी लिख सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन उस पद की गरिमा को रखने के लिए उन्हें निष्पक्ष होना बहुत जरूरी है। और आप इस बात को समझे या नहीं समझे, लेकिन ये बात बहुत ज्यादा गंभीर है। इसे इसलिए सोचना होगा, गहराई से समझना होगा, इस पर सवाल खड़े करने होंगे, क्योंकि इस देश में किसी भी तरह की कोई भी संस्था, राइट हो या लेफ्ट से आई हो, कोई भी संस्था देश के कॉन्स्टिट्यूशन को डोमिनेट नहीं कर सकती, उस पर दबाव नहीं बना सकती। बड़ा सवाल ये है कि यहाँ पर जिस तरह की परिस्थितियां दिखाई दे रही हैं, इन परिस्थितियों को देखने के बाद विपक्ष जो रोजाना इस वक्त सदन में हंगामा कर रहा है, वो इन बातों को लेकर कब गंभीर सवाल उठाएगा और इन सवालों से कब ऐसी तारीफ करने वाले बड़े पद पर बैठे हुए बड़े कद के व्यक्तियों की आंख खुलेगी या उन्हें रोका जाएगा, ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है। आप अपने जीवन में अच्छा पद पाने के लिए देश के साथ धोखा नहीं कर सकते, इस बात को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ News Nasha.